देखिए आज तक HD आज से टाटा स्काइपर चैनल नंबर 508 और शाम रंगीला भी यहाँ पर मौझूद है जो कि दोनों रंग राहूल गांधी के भी और नरेंद्र मोदी के भी हमें दिखाएंगे अब देखिए यहाँ पर तीन-तीन का टक्कर होना था एक तरफ कोरम पूरा नहीं हुआ है लेकिन दो ही सब पर भारी पढ़ेंगे यह आश्वासन दे रहे हैं टीम B की तरफ से जो वेद प्रकाश वेद और फारुख सरल जी है वो क्या करते हैं और इधर नाम तो राहूल है लेकिन मोदी की टीम में है डॉक्टर राहूल लवस्ती शंबू शिखर और उनके साथ आपको बता दी कि कुल्दी पंगार जी भी हमारे साथ रहेंगे तो सबसे पहले शुरुआत हम करवाते हैं विजेता टीम से लेकिन कवी सम्मेलन में जीत किसकी होगी वो देखेंगे वेद प्रकाश वेद जी संसद का शीत कालीन शत्र शुरू हुआ चुनाओं के रिजल्ट भी आए तो मोदी जी ने दोनों मामनों में एक ही बात कही आज शिर्फ शरत धांजली देने का दिन है जीत में उनके नाम करता हूँ कुछ सुनिएगा जिनों ने मेहनत की और किस तरह की मेहनत की दर्द बे सहारों का क्या कहें उन विचारों का क्या कहें ऐसी कड़कती ठंड में बीवी को छोड़कर ईवी एम के साथ सोए तकदीर के मारों का क्या कहें और दूफरी बात यह के भाजपाई से हार नहीं मानती क्योंकि एकजिस्ट पॉल आते ही योगी जी ने वो फी दिन हार का नाम बदल कर जीत रख दिया था अब अच्छे वह देखे का नाम बदल के बीजपी नहों जाए और अंत में दो पंक्तियां और सनाता हूं वहारे मध्यपरदेश दिया क्या खूब जनादेश जब नेताओं ने हर चुनाओं में राम को रामू बना दिया अब देखो जनता का जलवा अच्छे खासे मामा को म बहुत बहुत दन्यवाद आपका बहुत बहुत बढ़ी अवेद प्रकाश जी हालां कि सवाल उन्होंने उठाए हैं योगी आदितिनात पर भी सवाल उठें मंदिर के वादे पर भी तो मुझे लगता है जिन्होंने भगवा वस्त्रधारन किया है जिए हम टीम ए से अब उन्हें बुलाते हैं कुल्दी पंगार जी राज भले हाथ से चले गए हैं पर करनाना मन को उदास चाहिए और जो भी कहते हैं यह हार मोदी जी की हुई यह कहना भी नहीं अनायास चाहिए कि जीत की प्रतीत में जो सदा जीना चाहता हो, हार उसके सदय वास पास चाहिए और 2019 का रण जीतने के लिए होना अब पूरे मन से प्रयास चाहिए पूरे मन से प्रयास चाहिए तो भले सिव राज राज मातायार रमन गए इसे आप उन्निस की मानुमत भूमिका और बोटरों ने अलप विस्तरा में इन को दिया है पूरी भाज पागा नहीं भार इन पेटी का जो भी सोचते प्रवाव भाव खत्म मोदी का है यह जान लें कि अभी गिरी ना यवनिका और कांगरे समद मत्त होती दीख रही किन्तो बोटरों का स्वाविमान कभी भी नहीं विका और कहना चाहता हूं वेदी आपकी बात का उत्तर दिना चाहता हूं कि मोदी भारती यह सुचिता के प्रतिमान रहे खुद प्रतिमान बनने के हे तुआये हैं और देशरक्षकों का मनुवल बलहते दिखे हैं नित्य प्रतिगान राष्ट्र वंदना के गाए हैं कि बिश्च के पटल पे अटल खड़ा देश हुआ स्वागतार्थ लालकार पेट को विच्छाए हैं और 68 साल से जो जंप हो गई थी उस आजादी को गर्त से निकाल कर लाए हैं और एक मोदी जी की विशेष्टा बता दूं आज के चुनाओं में इस्की मोदी जी की महमा निराली दीखिती है हमें राहूँ लुपे रंग से और गहा दिया और गांधी परिवारणे देसे पेहना था कभी उपवी थपेहन और ईन्हें तगढ़ा दिया कि मंदिरों की घंटियां में सकते में आज तक हमको बजाया हाथ किसने बढ़ा दिया और मोधी मोधी आज रटने लगे हैं सभी मोधी जी ने यह परिणाम तो बढ़ा दिया बात का जवाब जोड़ा चाहते हूँ आपने कहा कि राहुन को मंदिर जाना सिखा दिया दोलाई ने कहता हूँ कि मोधी जी आपका क्या कहना पैट्रोल के दाम इतने बढ़ाए डॉलर इतना बढ़ाया कि मनमोहन जी को बोलना आ गया और आपको चुप रहना अच्छा श्याम रंगिला से हम कहेंगे कि आप यहां पर आकर अगर अपने विजाई नेता यानि राहुल गांधी जो बड़े लंबे अरसे के बाद इतने सारी जीत का श्रे उन्हें मिल रहा है उनकी पाटी द्वारा उनके अंदाज में जरा कुछ बताएं अब आपको मानना पड़ेगा कि मैं ही हूँ महा गठबंदन का असली की वहिया अब हम मनाएंगे मिलकर जेशन और मोदी जी करेंगे हाई हाई दैया जैसिव संकर जैगो मैया अरे इतना चुटा भाशन बाकी का लिख के लाया हूं है हाथ सुरएए अब तक जब जो किदार को अब इसके पज से अठाएंगे जबबर सिंग टेक्स से जनता को निजाद दिलाएंगे अभी तो जीते हैं मध्या बर्देश राजस्थान और चथिसगर दोहजार उन्नीस में देखो बहीया हमी सरकार बनाएंगे आओच छुन्ये 35 लाख युवाओं को रोजगार दिलाएंगे आलुक के दाम किसानों को सोने से दिलाएंगे फिर कहता हूँ जय जय सिवसंकर काटा लगे ना कंकर बहुत बहुत धन्यवाद अपने कांग्रेसी मित्रों को बहुत बहुत बधाई देता हूँ और भारत्य जंता पार्टी जिस तरीके से धराशाही हुई है मैं समर्थन में होते हुए विरोध की बाते करूंगा लेकिन जिस तरह से राहूल गांधी की बाते यहाँ पर कही गई मैं एक सजेशन अपने टीम के लोगों को विपक्षी टीम के लोगों को देना चाहता नख्रे बहुत बढ़े हैं थोड़े धीले करा दो भाशन को और भी जरा रसीले करा दो लड़का है होनी हाँ यह परींडाम दिखाकर लड़का है होनी हार यह परिराम दिखाकर राहुल के हाथ इस बरस तो पीले करा राहुल के हाथ बेख़ले चुनाव की कोई गरंटीं नहीं और सच्च के इसलिए नहीं है कि जनता को न पहले कीतर हो पर गलाएंगे जनता को न पहले की तरहा बर्गलाएंगे वादा जो किया है उसे पूरा निभाएंगे राहुल जी अब चुनाब आप जीत चुके हैं तो सारे राज्यों में ही ये सोना उगाएंगे के तो में अभी है जाके तो सुना इनके कुर्फ ये जाने में आई जाते हैं तो अब तो मुझे लग रहा है कि इनका ही जवाब लेना होगा क्या क्योंकि आपका तो इधर के लिए ही आरोफ हो गया लेकिन चलिए फारुख सरल जी का स्वागत करते हैं कि इतने भी ला है वो हमारी दृष्ट में हम कभियों की दृष्ट में बराबर है वह दर हमारे चंभशटा की दृष्ट में बराबर हैं आ पयंतस तक render तक Mmm तो जनता भी यही सोचती है थोड़ी देर मालिजे एक हम प्रत्यासी है और यह प्रत्यासी है एक दल क्या यह प्रत्यूद करें एक दल का हम प्रत्यूद करतें लिक्र अगर इमानदारी से कहें तो कोई जरूरत नहीं दोदल बनाने की सुरिएगा कि एक से बढ़कर एक धु प्रणदर सभी भाग से बने सिकंदर को एक दुझे से यही कह रहे अपनी रहों में सभी बहे रहे एक दुझे से यही कह रहे इस कुर्शी पर हम बैढ़ेंगे कहीं और तुम में किसको हमारे सिवा बोलों चुनोगे तुम किसको हमारे सिवा बोलो चुनोगे तुम किसको पहली सबांता कि मैं हूँ पंडा ये है काजी दोनों ही कुर्सी से राजी ना मैं पुजारी ने नमाजी मैं भी पाजी है भी फर्क नहीं पढ़ता है कोई मुझे चुनो जा इसको हमारे सिवा बोलो चुनोगे तुम किसको हमारे सिवा शब्दों का अंतर हो सकता लेकिन गुरुवत्ता दोनों की बराबर सुरेगा कि मैं जगडालू हूँ ये लडाकू मैं जगडालू हूँ ये लडाकू मैं चंगेजी हूँ ये हलाकू मैं हूँ छुरी और ये चाकू मैं भी डाकू ये भी दोनों देश को ही लूटेंगे चुनिये चाहे जिसको हमारे सिवा बोलो चुनोगे तुम जिसको हमारे सिवा बोल की सरी समानता कि राजनीतिका एक कहरा अपना मकसद एक ही ठहरा दोनों का संबंध है गहरा मैं हूँ अंधा ये है बहरा दोनों नहीं सुने देखेंगे रो चाहे सिसको हमारे सिवा बोलो चुनोगे तुम किसको हमारे सिवा बोलो ये रड़ाई जगड़ा बहुत बोड़ी दिर का है फिरम से लिए खो जाते हैं वहां जाके कि बस चुनाओ भर हम्मा हम्मा धमा भांद धम्मा जीट गए तो दम्मा धम्मा वल्ले वल्ले चम्मा अजुम एक रेगा वहाँ भांगड़ा एक्रेगा ढिस्को हमारे सिवा बोलो चुलोगे तुट पात मिझे य बहुत जबर्दस्ट वापसी हुई है एक हमारे मित्र कहते हैं कि कॉंग्रेश जो है नो वो गैस के बीमारी की तरह है आप कितना भी इलाज करा लो साल दो सार चार सार बात वह वापस उभर के आई जाता है आपकी टिपणिया निश्पक्ष है आपनी टीम के प्रतिय है श्वेता जी कभी किसी एक दल का हो ही नहीं सकता जिस तरह पत्रकार अपने समय की आँख होता है उसी तरह कभी अपने समय की कलम है और अपने समय का कलम जो होगा उसे सही लिखना होगा अधर पर मुस्कुराहक टांकने का नाम कविता है किसी कभी के हरदय में ज्ञांकने का नाम कविता है कहा क्या हो रहा और होना चाहिए क्या ये बड़ी पेनी नजर से यांकने का नाम कविता है मैं शाम के प्रश्ण के उत्टर देता हूँ और शाम ने जो कहा वो बात आप सब तक पहुचाता हूँ कि पंच्छी हार तेना असमानों की उचाईयों से कम जोर पढदते परों से हार जाते हैं माता से पिता से है सरशक्त का उनकिन तुए भी बेटियों से बेटों से घरों से हार जाते हैं वीर हारते नहीं है वैरियों के फाइरों से अपने में छिपेकाईरों से हार जाते हैं और किसी गोरी से या गोरे से ना हारते हैं हम हम जय चंदों जाफरों से हार जाते हैं किसी गोरी से या गोरे से ना हारते हैं हम हम जय चंदों जाफरों से हार जाते हैं आपको हम एक एक सीख दे करके जाते हैं और आप लोगों ने जो अपनी बात कही है मैं आपको बधाई भी देते हैं राज्तिलक की भी बदाई देते हैं लेकिन एक बात कह करके जाना चाहते हैं कि अगर हकी तमन्ना है तो जिम्मेदारियां भी हो सफर आसान करने के लिए दुश्वारियां भी हो सफर आश्तान करने के लिए दुश्वारियां भी हो और तरक्की के नए खौबों की सूरत खुशनुमा है पर तरक्की के लिए बाते नहीं तैयारियां भी हो। नवी कवी सम्मेलन जो की कवियों के बीच एक टकर थी अभी के लिए इतना ही बहुत बहुत धन्यवाद आप सबका बहुत धन्यवाद के लिए यूही देखते रहिए आज तक और इस वीडियो के पसंद आने पर लाइक शेर और सब्सक्राइब करना ना भूले